स्टूडेंट्स कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोग अपना ख्याल अच्छे से रख रहे होंगे। दोस्तों अभी श्रीलंका के खिलाफ जो टी ट्वेंटी का दूसरा मैच हुआ है उसमें रोहित शर्मा ने ऐसा कौन सा नया रिकॉर्ड है जो बनाया है, ये आज मैं आपको बताऊंगा। और इस रिकॉर्ड के साथ ही अगर हम लोग वर्ल्ड रैंकिंग देखेंगे तो फिर उसमें रोहित शर्मा ने इस रिकॉर्ड को बनाते हुए ये उपलब्धि को अपने साथ कैसे जोड़ा है, वो किस पायदान पर इस समय खड़े हुए हैं, ये जानकारी मैं थोड़ा आपको दूंगा। हालांकि अगर आप फैंस हैं रोहित शर्मा के तो आपको पता होगा, क्योंकि इसको लेकर के जो लगातार जो फैंस हैं वो उनको जो आप ये कह सकते हैं कि उनको जो बधाइयाँ हैं वो दे रहे हैं। और ट्विटर पर भी आप देख रहे हैं कि ये जो चीज़ है बहुत अच्छी तरीके से इस समय ट्रेंड हो रही है, जिसको लेकर के जो फैंस हैं उनकी अपनी अलग अलग तरह की टिप्पणियाँ हैं। अब दरअसल रोहित शर्मा ने जो रिकॉर्ड बनाया है वो क्या है, अब आपके जहन में आ रहा होगा, अगर आपने स्किप कर दिया है तो मैं आपको बताता हूँ। हालांकि रोहित शर्मा ने टी ट्वेंटी में अपने जो पचास कैच हैं वो पूरे कर लिए हैं और रोहित शर्मा ऐसा करने वाले भारतीय बन चुके हैं। अब भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने 26 फरवरी को ये रिकॉर्ड बनाया, यानी कि अभी हाल में ही जो मैच खेला गया है श्रीलंका के साथ, जिसमें भारत ने सात विकेट से अपनी जीत को हासिल किया है, उसमें ये 50 कैच लेने का जो रिकॉर्ड है वो रोहित शर्मा ने पूरा किया है। हालांकि अब तक ये रिकॉर्ड किसी भी भारतीय जो प्लेयर्स हैं उसके नाम पर नहीं रहा है, इसलिए रोहित शर्मा ऐसा करने वाले एक खिलाड़ी बन चुके हैं। हालांकि अभी तक ये उपलब्धि श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के दूसरे मैच में उन्होंने बनाई है, जो कि ये मुकाबला धर्मशाला में शनिवार को खेला गया था। दरअसल रोहित ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने पचास जो कैच हैं वो पूरे किए हैं और इसी के साथ वो ऐसे पहले भारतीय प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी के अंदर इस तरीके का जो रिकॉर्ड है वो अपने नाम किया है। अब ये जो पचासवां कैच था वो उन्होंने किसका लिया ये भी मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने अपना पचासवां शिकार श्रीलंका के जो विकेट कीपर बल्लेबाज हैं जिनका नाम दिनेश चांदीमल है उनको बनाया और ये पचासवां कैच लेने के साथ ही जो रिकॉर्ड है वो रोहित शर्मा के नाम दर्ज हो गया है। चांदीमल नौ रन बना करके पवेलियन लौट गया और वो पवेलियन तभी लौटे जब रोहित शर्मा ने उनके कैच को पकड़ा है। अब रोहित के बाद आप सोच रहे होंगे कि इसके अलावा और कौन से प्लेयर हैं जिनके नाम ये रिकॉर्ड इससे पहले रहा है, यानी कि किसी ने उनचास लिए हों कैच या फिर किसी के नाम अड़तालीस हों या चालीस हों, क्योंकि ये तो पचास अब रोहित शर्मा ने इसको एक नए रिकॉर्ड के तौर पर दर्ज करवाया है। तो टी ट्वेंटी जो इंटरनेशनल क्रिकेट है इसमें पचास कैच लेने वाले रोहित शर्मा पहले भारतीय आप मान सकते हैं कि हैं, और उसके बाद विराट कोहली और फिर सुरेश रैना का नंबर आता है जिन्होंने टी ट्वेंटी के अंदर सर्वाधिक कैच अब तक पकड़े हैं, लेकिन रोहित शर्मा उसमें अभी भी टॉप पर हैं। आ, अब अगर एक एक करके हम लोग उसको समझने की कोशिश करें आ, तो कोहली ने अब तक टी ट्वेंटी में तैंतालीस और रैना ने बयालीस कैच लपके हैं, जबकि रोहित शर्मा को आप देखेंगे तो उन्होंने ये आंकड़ा पचास तक पहुंचा दिया है। तो जाहिर बात है कि रोहित शर्मा के जो फैंस हैं उनके लिए आ, ये एक अच्छी न्यूज़ है, गुड न्यूज़ है, और लोग इसको अपनी तरह से अप्रिशिएट भी कर रहे हैं और रोहित शर्मा को बधाइयाँ भी दे रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।